Hello and welcome to the IAS Academy. आज है तारीख 15 अक्टूबर और शुरू करते हैं प्रीलिम्स स्पेसिफिक करंट अफेयर का न्यूज डिस्कशन। हमारी पहली न्यूज है हिजाब बैन के इशू को लेकर। दरअसल हुआ क्या, कर्नाटका हाईकोर्ट ने हिजाब बैन कर दिया था अपने वर्डिक्ट से, पर यह मैटर गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट की जो दो जज की बेंच थी उसने स्प्लिट वर्डिक्ट दिया है। मतलब एक जज जो है जस्टिस हेमंत गुप्ता, उन्होंने ये बोला है कि ये जो राइट टू चॉइस है हिजाब का, वो आपका स्कूल गेट पर खत्म हो जाता है। आपका जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है आर्टिकल नाइनटीन वन ए, ये आपके जो हिजाब के वेयरिंग को, को पूरी तरीके से कवर नहीं करता है। और दूसरी तरफ जस्टिस सुधांशु धुलिया थे, उन्होंने ये बोला कि ये जो मैटर ऑफ चॉइस है, मतलब अगर उन्हें पहनना है तो वो पहन सकते हैं, बट उन्होंने जो मेन आर्ग्यूमेंट ये था कि ये चॉइस याद मैटर एजुकेशन का था कि जो कंजर्वेटिव मुस्लिम फैमिलीज होती हैं, अगर वो हिजाब के सहारे ही अगर वो स्कूल भेजना चाहते हैं तो हमें उन्हें सपोर्ट करना चाहिए, ताकि इस बहाने एटलीस्ट जो कंजर्वेटिव फैमिलीज की जो लड़कियां हैं उन्हें एजुकेशन मिल सकेगी। हिजाब बैन कर देंगे तो उनके जो कंजर्वेटिव फैमिलीज है वो अपने बच्चों को एजुकेशन के लिए भेजेंगे भी नहीं, तो ये ज्यादा बड़ा क्राइसिस होगा हमारी सोसाइटी के लिए। पर UPSC के लिए हमें यह समझना है कि आखिर स्प्लिट वर्डिक्ट क्या है और इसमें होता क्या है। तो स्प्लिट वर्डिक्ट उसे कहते हैं जब दो जज की बेंच या फिर इवन नंबर की जज हो, जैसे दो, चार, छह, अगर ऐसी बेंच बैठे और वो किसी मैटर में डिसीजन ले और वहां पे अगर यूनानिमस डिसीजन या फिर मेजोरिटी से कोई डिसीजन ना आए और वो बराबरी हो जाता, या तो वन वन के बराबरी पे या टू टू के बराबरी पे या थ्री थ्री के बराबरी पे, तो ऐसे में कोई रिजल्ट निकल के सामने नहीं आता है। ना तो पूरी तरीके से उस पूरे क्वेश्चन से सहमत होते हैं या उसे खारिज कर देते हैं। तो ऐसा कोई यूनानिमस और मेजोरिटी वर्डिक्ट नहीं आता तो उसे स्प्लिट वर्डिक्ट कहा जाता है। ये जनरली होता है जब इवन जज की बेंच बैठती है। इसीलिए आपने देखा होगा जब भी कोई इंपॉर्टेंट केस होता होगा तो उसमें कम से कम मिनिमम तीन जज की बेंच होती है, ताकि एटलीस्ट मेजोरिटी वर्डिक्ट से उसका डिसीजन आ जाए, चाहे यूनानिमस ना हो तो एटलीस्ट मेजोरिटी से उसका डिसीजन आ जाए। जैसे कि दो जजों ने हाँ बोल दिया, एक जज ने ना बोल दिया, पर मेजोरिटी से उस पूरे इशू को सपोर्ट मिल गया, उसका डिसीजन आ गया। अगर स्प्लिट वर्डिक्ट आता है तो होता क्या है, ऐसे केस को फिर लार्जर बेंच पर भेजा जाता है। अगर ये दो जज की बेंच थी जिसने हिजाब बेंच के ऊपर डिसीजन लिया था, तो अब ये तीन जज की बेंच के ऊपर जाएगा। जनरली जब हाईकोर्ट में होता है तो वो लार्ज बेंच के तरफ जाता है, और जैसे सुप्रीम कोर्ट में होता है तो चूंकि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हमारे मास्टर ऑफ द रोस्टर होते हैं तो वो एक नई बेंच डिसाइड करेंगे और इससे बड़ी बेंच डिसाइड करेंगे। अभी दो जज के बेंच ने सुना तब तीन जज की बेंच डिसाइड होगी। ऐसा ही सेम केस हमको देखने को मिलता है मैरिटल रेप के केस में, जो भी सुनवाई में चल रहा है, तो इसमें भी स्प्लिट वर्डिक्ट देखने को मिला था। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली जो न्यूज है वो लॉन्च व्हीकल को लेकर है। दरअसल इसरो हमेशा अपने लॉन्च व्हीकल को अपडेट करता रहा है। पहले हम एस एल वी यूज करा करते थे, फिर उसके बाद हमने एस एल वी यूज करा, और अभी जो हमारा पॉपुलर है पी एस एल वी। हमारे जितने भी मेजर सैटेलाइट्स होते हैं हम पी एस एल वी के थ्रू ही लॉन्च करते हैं। ये पोलर ऑर्बिट में भी लॉन्च होता है और ये पी एस एल वी के थ्रू हम जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में भी अपने सैटेलाइट लॉन्च करते हैं। और फिर जी एस एल वी हमने यूज किया और जी एस एल वी अभी मार्क थ्री का हमारा यूज कर रहे हैं, जो कि हम क्रायोजेनिक इंजन के बेसिस पर यूज कर रहे हैं, ताकि जो हेवी सैटेलाइट होते हैं उसे हम एटलीस्ट जियो स्टेशनरी ऑर्बिट पर लॉन्च कर सकें। तो अभी जो नया नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल है एन जी एल वी जिसे कहा जा रहा है, ये हमारे पी एस एल वी को रिप्लेस करेगा, इसे रिप्लेस करेगा, क्योंकि पुराना हो चुका है पर फिर भी इसने बहुत अच्छी सर्विस दी है।
तो जो नया जो नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च व्हीकल है उसकी खास बात क्या है, एक तो कॉस्ट एफिशिएंट है, उसमें भी थ्री स्टेज टू ऑर्बिट है और ये रीयूजेबल है। सबसे खास चीज की है कि रीयूजेबल है, इसका दोबारा यूज किया जा सकता है। इससे हमारी जो कॉस्ट है होगी वो अपने आप कम हो जाएगी और इसके आप हेवी जो सैटेलाइट होते हैं उसे आप लॉन्च कर पाओगे जियो स्टेशनरी ऑर्बिट तक। और इसका वेट कितना कैरी कर सकता है, टेन टन तक का सैटेलाइट अपने साथ कैरी कर सकता है। तो ये इसकी खासियत होगी। तो अगर प्रोपल्शन में देखें तो ये क्या यूज करेगा, ये एक तो सेमी क्रायोजेनिक प्रोपल्शन यूज करेगा जिसमें जो रिफाइंड केरोसिन होगा वो फ्यूल होगा और जो लिक्विड ऑक्सीजन होगा वो इसका ऑक्सीडाइजर होगा। इससे इसका जो बूस्टर स्टेज हो जाएगा वो चीपर हो जाएगा और मोर एफिशिएंट हो जाएगा, इसलिए हम इसे कॉस्ट एफिशिएंट बनाया जा रहा है इसे। और इसका जो डिजाइन है बिल्कुल सिंपल रखा गया ताकि इसकी बल्क मैन्युफैक्चरिंग हो सके। अगर इसके यूज की देखें, इसे कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च करने में काम आएगा, डीप स्पेस मिशन में यूज किया जा सकता है इसे, ह्यूमन स्पेस फ्लाइट में इसे यूज किया जा सकता है, कार्गो मिशन में इसे यूज किया जा सकता है। और ये इसके कॉस्ट की वजह से ये सब बिजनेस मॉडल बन सकेगा ताकि हम कमर्शियल लॉन्च भी कर सकते हैं। आपके कोई प्राइवेट एंटिटी से वो कुछ लॉन्च करना चाहती है तो हम इस व्हीकल के थ्रू वो लॉन्च कर सकते हैं। तो इसका कॉस्ट हमें कम आएगा, प्रॉफिट हमसे ज्यादा होगा। ठीक है, तो आप चलते हैं आगे। हमारी अगली जो न्यूज़ है वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज को लेकर है। दरअसल हुआ क्या है कि कैबिनेट ने एक अमेंडमेंट लेके आया है, multi state cooperative society amendment bill 2022, जो कि multi state cooperative society act जो 2002 का है उसमें अमेंडमेंट लेके आएगा। तो जो मेजर ऑब्जेक्टिव है इस अमेंडमेंट का वो कि हमें जो कोऑपरेटिव सेक्टर है उसमें ट्रांसपेरेंसी लेके आना है और उसके इलेक्टोरल प्रोसेस में रिफॉर्म लेके आना है। अगर हम देखें कोऑपरेटिव सोसाइटी को तो जब वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन होता है, अगर इसमें वॉलेंट्री लोग आकर जुड़ते हैं, शेयर्ड इंटरेस्ट के साथ में एक ऑब्जेक्टिव साथ आते हैं, उसे कोऑपरेटिव सोसाइटी बोला जाता है। इसमें आप अगर टाइप ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटी देखोगे तो producers cooperative society, cooperative marketing society, credit society, housing society, farming society, तो बहुत सारे टाइप ऑफ सोसाइटीज होती हैं। तो अगर हम अमेंडमेंट की बात करें तो जो बेसिक अमेंडमेंट ये है कि जो 97 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था उसके जो इंटेंशन थी, उसकी जो प्रोविजन थी, उसे इस कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट में इंक्लूड करना। अगर 97 अमेंडमेंट एक्ट देखेंगे तो उसने क्या करा था, आर्टिकल 19(1) सी इसमें कोऑपरेटिव वर्ड ऐड जोड़ा था। इसका मतलब है कि यूनियन एंड एसोसिएशन में अब कोऑपरेटिव भी आता है। इसके अलावा आर्टिकल 43 बी ऐड किया गया था डीपीएसपी में ताकि स्टेट कोऑपरेटिव सोसाइटी को प्रमोट कर सके। इसके अलावा जो चेंज ये होगा कि जो कंपोजिशन होता है कोऑपरेटिव सोसाइटीज में उसके बोर्ड को और इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव बनाया जाएगा ताकि एक फाइनेंशियल डिसिप्लिन बना रहे और इनकी जो एबिलिटी होती है रेजिंग फंड्स की उसे बढ़ाया जाएगा। और इसके अलावा जो चेंज होगा, एक इलेक्शन अथॉरिटी बनेगी, एक इंफॉर्मेशन ऑफिसर होगा और एक ऑम्बुड्समैन होगा। तो तीन नए ऑफिसर्स इसमें ऐड होंगे। इसका मेन मकसद ये अमेंडमेंट का, एक तो गवर्नेंस अच्छा करना, इलेक्टोरल प्रोसेस को रिफॉर्म करना, उसके मॉनिटरिंग मैकेनिज्म को अच्छा करना और इससे ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेंट बढ़ाना। क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटीज को लेकर कई बार न्यूज आती है कि वहाँ पे करप्शन हो रहा है और वहाँ पे जो फाइनेंशियल फ्रॉड देखने को मिल रहा है, आरबीआई ने भी कंसर्न जताया था, इसलिए ये अमेंडमेंट इतना इंपॉर्टेंट है। अब चलते हैं आगे।
हमारी अगली जो न्यूज़ है वो डूम लूप को लेकर है। दरअसल जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है उसने एक मीटिंग बुलाई है ताकि जो यूरोपियन कंट्री है उन्हें डूम लूप के इम्पैक्ट से बाहर निकाला जाए, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा है कि डूम लूप आने वाला है। डूम लूप होता है क्या है बेसिकली, एक सर्कल ऑफ वल्नरेबिलिटी होती है जिसमें एक सेक्टर ऑफ economy अफेक्ट होती है तो दूसरे सेक्टर को भी अफेक्ट करती है। मतलब अगर फाइनेंशियल क्राइसिस देखा जा रहा है, फाइनेंशियल क्राइसिस की कोई आहट है तो वो किसको सीवियरली इंपैक्ट करती है, वहां के बैंकिंग सेक्टर को। तो, तो जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है वो इसी बात से चिंतित है कि कहीं यूरोप के जो बैंक्स हैं वो कोलैप्स न कर जाएं। तो डूम लूप में होता क्या है कि जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो वीक नजर आती है, उनके जो एसेट होते हैं उनकी जो ग्रोथ होती है वो स्लो नजर आती है, ठीक है। पीपल क्या करते हैं, लोग जो होते हैं डर जाते हैं और वहां से बैंक से पैसा निकालना शुरू करते हैं और जो इकोनॉमिक ग्रोथ होती है वो स्लो होना शुरू हो जाती है। तो एक पूरी तरीके का फाइनेंशियल क्राइसिस देखने को मिलता है जहां पे एक सेक्टर का जो फाइनेंशियल, अ, क्राइसिस दूसरे सेक्टर को भी इंपैक्ट करने लगता है और मेजरली ये बैंकिंग सेक्टर में देखने को मिलता है। और जब बैंकिंग सेक्टर हर्ट होता है तो पूरी की पूरी जो economy है वो धीरे धीरे उसकी ग्रोथ कम होती जाती है और वो रिसेशन देखने को मिल सकता है। तो UPSC कभी डूम लूप के बारे में पूछ सकती है, क्योंकि यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने इसको, इसको यूज कर रही है तो डेफिनेटली UPSC इसके बारे में पूछ सकती है। तो हमें पता होना चाहिए कि डूम लूप होता क्या है। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली जो न्यूज है वो ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी को लेकर है। दरअसल हमारी जो ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी है जिसको हेड कौन करते हैं, हमारे होम मिनिस्टर अमित शाह। तो इस कमेटी ने एक रिपोर्ट सबमिट करी है। किसको सबमिट करी है? हमारे प्रेसिडेंट को, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी को। पर अभी जो ये रिपोर्ट है इसमें जो क्या रिकमेंडेशन दी गई है ये पता नहीं चला, ये पब्लिक में आई नहीं है, पर कहीं से रिपोर्ट निकल के आई है कि हिंदी को और ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है और और ज्यादा कहीं इसका यूज बढ़ाया जा रहा है। तो इसे लेके एक एंटी हिंदी का मूवमेंट देखने को मिल रहा है, एक नाराजगी देखने को मिल रही है सदर्न स्टेट से कि आप हिंदी हम पर इम्पोज कर रहे हो। पर ये मेंस का एक इशू है, लैंग्वेज इशू। पर हम यहाँ देखते हैं कि आखिर ये ऑफिशियल लैंग्वेज कमेटी क्या होती है। तो ये जो कमेटी बनी है ये section 4 of the official language act 1963 से बनी है। ये स्टेच्यूटरी कमेटी है। उसके बाद इसको चेयर कौन करता है? Union home ministry, union home minister. और इसमें मेंबर्स होते हैं वो 30 होते हैं, 20 एमपी होते हैं लोकसभा से और 10 एमपी होते हैं राज्यसभा से। इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव ये होता है कि कैसे हम हिंदी को ऑफिशियल पर्पस के अलावा यूज करें, उसके प्रोग्रेस, उसके यूज के प्रोग्रेस को बढ़ाएं और ऐसे रिकमेंडेशन करें कि जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन में हिंदी का ज्यादा से ज्यादा यूज हो सके। अगर हम इस कमेटी के फीचर्स की बात करें तो इस कमेटी में दो मेजर चेंजेस आपको याद रखने पड़ेंगे UPSC के पर्सपेक्टिव से। पहला चेंज ये कि ये जो पार्लियामेंट्री कमेटी है यह होम मिनिस्टर कॉन्स्टिट्यूट करती है, ना कि पार्लियामेंट के स्पीकर या फिर राज्यसभा के चेयरमैन। दूसरा, ये जो अपना पैनल होता है ये अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है प्रेसिडेंट को, ना कि पार्लियामेंट में अपनी रिपोर्ट सबमिट करता है। जो दूसरी पार्लियामेंट्री जो कमिटीज होती हैं वो अपनी रिपोर्ट पार्लियामेंट को सबमिट करती हैं। तो ये दो चेंजेस आपको UPSC के पर्सपेक्टिव से याद रखने होंगे, क्योंकि UPSC ऐसा क्वेश्चन पूछ सकती है। और यहाँ याद रखने वाली बात यह भी है कि जो दो ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट है इसमें दो राज्यों को एक्सेप्शन मिला हुआ, तमिलनाडु और केरला को। और इसके जो भी हिंदी के यूसेज को लेकर जो, अ, रिकमेंडेशन होती है, जो यूसेज होता है वो कहाँ, कहाँ इंप्लीमेंट होता है, ओनली ए कैटेगरी के स्टेट्स में, जो कि जिन राज्यों में हिंदी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है वहीं पे इस एक्ट के जो प्रोविजन है वो लागू होते हैं।
तो ऐसे स्टेट जहां पर हिंदी एक ऑफिशियल लैंग्वेज है, उसी स्टेट्स में इस ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट के जो हिंदी प्रमोशन को लेकर जो प्रोविजंस है वो वहां पर भी लागू होते हैं। तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हमारे इंस्टीट्यूट द्वारा एक मेंटरशिप प्रोग्राम रन करा जा रहा है, जिसमें आपको दो डेडिकेटेड मेंटर्स मिलेंगे, एक एकेडमिक मेंटर, एक फॉलोअप मेंटर। उसके अलावा एक PYQ based mains live answer writing program कराया जा रहा है, एक करंट अफेयर एनालिसिस का प्रोग्राम चल रहा है Samachar Vani. इसके अलावा फिलोसफी, history, साइकोलॉजी के ऑप्शनल क्लासेस आपको प्रोवाइड की जा रही हैं। और अन्य जानकारी के लिए आप हमें इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। Thank you, thank you very much.